हिमाचल परदेश के सरकारी स्कूलों में टीचर अब ट्यूशन सेंटर नहीं चला पाएंगे और नहीं स्कूल से छुटी होने के बाद घर पर ट्यूशन पढ़ा पाएंगे यदि वे ऐसा करते पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ जांच होगी और जांच रिपोर्ट के अधार पर उन्हें सस्पेंट भी किया जा सकता है उच्तर शिक्षा विभाग के निदेशक डॉक्टर अमर्जीत शर्मा की ओर से इस सबंदी आदेश चारी किये गए हैं जुनने कहा कि लगातार ऐसी शिकायते मिल रही थी कि कुछ टीचर स्कूलों में बच्चों को बढ़ाने की जगा ट्यूशन पढ़ने का दबाब बना रहे हैं उनने कहा कि सरकारी विद्धी स्कूलों के टीचरों के टीचरों के ट्यूशन पढ़ाने पर हिमाचल एजुकेशन कोड के तहत रोक लगाई गई है और अगर कोई इन नेमों के खिलाफ जाता है तो उसके खिलाफ कारेवा ही की जाएगी केबल सरकारी बल्कि मैं आपके मादनेम से कहना भी चाता हूं कि प्राइबेट स्कूलों के अध्यापक भी यह हमारे एजुकेशन कोड में और इनके जो कंडक्ट रूल्स हैं उसमें भी लिखा है कि कोई भी हमारे टीचिंग स्टाफ या जो हमारे सरकारी स्कूलों में अध्यापक है या दूसरे लोग भी है वो कोई भी प्राइबेट टूशन नहीं पढ़ा सकते पहली बार दूसरा हमें कुछ शिकायतने बार-बार मिल रही थी वो ज्यादा तर प्राइबेट स्कूल की थी प्राइबेट स्कूल के टीचर भी टूशन पढ़ाने में वो कहीं न कहीं बच्चों को मोटिवेट कर रहे हैं कि आप प्राइबेट टूशन पढ़ाएं तो इसलिए उनको सौट आफ एक बार हमने चिताबनी दी है कि इस तरह की बातों में ना उल जाएं और जो एस पर रूल्स जो उनका करतब्या है उसको निभाएं और टूशन ना पढ़ाएं अगर पाए गए तो केबल सरकारी बल्कि मैं आपके मादनेम से कहना भी चाहता हूं कि प्राइबेट स्कूल्स के अध्यापक भी यह हमारे एजुकेशन कोड में और इनके जो कंड़क्ट रूल्स हैं उसमें भी लिखा है कि कोई भी हमारे टीचिंग स्टाफ या जो हमारे सरकारी स्कूलों में अध्यापक है या दूसरे लोग भी है वो कोई भी प्राइबेट ट्यूशन नहीं पढ़ा सकते पहली बार दूसरा हमें कुछ शिकायत में बार बार मिल रही थी वो ज्यादा तर प्राइबेट स्कूल्स की थी प्राइबेट स्कूल्स के टीचर भी ट और जो as per rules, as per norms जो उनका करतब्या है उसको निभाएं और टुशन्स ना पढ़ाएं। देखिए कि set norms है, set rules है जो as per rules कारवाई होगी। अगर पाए गए तो। शिमला से गजेंदर शर्मा की रिपोर्ट